स्क्रीन पर हमारा पहला सेंटेंस है अगली ट्रेन कब आएगी इसके लिए दो आप्शन्स हैं A. When will the next train come? आप्शन B. Where will the next train come? आप्शन A. इसका सही जवाब है When will the next train come? अगला सेंटेंस आपके घर की देखरे कौन करेगा? इसके लिए दो आप्शन्स दिये गए हैं Option A. Whom will look for the house? Option B. Who will look after your house? Option B. इसका सही है Who will look after your house? तीसरा सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है वह मुंबई में कब तक रुकेगा? Option A. How long will he stay in Mumbai? Option B. How much time he stay in Mumbai? सही आंसर है इसका How long will he stay in Mumbai? चोथा सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है बच्चे चोर सिपाही का खेल खेल रही है Option A. Children playing hide and seek Option B. Children are playing hide and seek देखते हैं सही क्या है? इसका सही सेंटेंस बनेगा Option B. Children are playing hide and seek पाँच्वा सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है अब आप कहां जाओगे? Option A. Where will you go now? Option B. When will you go just? देखते हैं सही इंग्लिश इस सेंटेंस की क्या होगी? इसकी सही इंग्लिश होगी Option A. Where will you go now? छटा सेंटेंस यह है आपकी महरबानी है दो आप्शन्स इसके लिए दिये गए है Option A. It is kind of him Option B. It is very kind of you इसके सही इंग्लिश होगी Option B. It is very kind of you साथवा सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है मैं पोधों को पानी दे रहा हूँ इसके लिए सही इंग्लिश क्या होगी दो आप्शन्स दिये गए है Option A. I am watering the plants Option B. I give water the plants Option A. इस सेंटेंस की सही इंग्लिश होगी I am watering the plants आठवा सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है आपकी शादी करीब आ रही है Option A. Your marriage is drying near Option B. Your wedding is coming soon सही इंग्लिश बनेगी सेंटेंस की Option A. Your marriage is drying near नवा सेंटेंस आपने बहुत अच्छा काम किया Option A. You do a very good job Option B. You did a very good job देखते हैं इसके लिए सही इंग्लिश क्या होगी Option B. सही है You did a very good job दस्वा और आखरी सेंटेंस हमारी स्क्रीन पर है तुमने मुझसे जूट बुलवाया इसके लिए दो आप्शन्स दिये गए है Option A. You make me tell a lie Option B. You made me tell a lie देखते हैं सही क्या होगी सही इंग्लिश होगी Option B. You made me tell a lie थैंक्स पर वाच्छ